तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप SBI securities में अपने demat account को, ट्रेडिंग अकाउंट को कैसे क्लोज करेंगे। यहाँ पर demat account close करने का जो प्रोसेस है टोटली ऑनलाइन प्रोसेस है और यहाँ पर आप लोगों को 2024 का लेटेस्ट प्रोसेस बताने वाला हूँ, जिससे कि आप अपने demat account और ट्रेडिंग अकाउंट को दोनों एक साथ क्लोज कर सकें। यहाँ पर demat account को क्लोज करने के लिए आप लोग को बैंक जाने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग घर बैठे अपने मोबाइल से ही ऑनलाइन प्रोसेस के माध्यम से demat account को क्लोज कर सकते हैं। देखिए, demat account close करने का आपका कुछ भी रीज़न हो सकता है, तो आप लोग को सिंपल से आप लोगों को जो है कि रीज़न देना पड़ता है कि आप demat account को क्यों क्लोज करना चाहते हैं। तो चलिए आप लोगों को सिंपली क्लोज करने का प्रोसेस बताते हैं। तो सबसे पहले आप लोग अपने demat account पर सिंपली यहाँ से लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होते ही सिंपली आप लोगों को यहाँ पर अपना जो है कि क्लाइंट कोड डालेंगे, पासवर्ड डालेंगे, इसके बाद सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा। सेटिंग पर क्लिक करेंगे, इसके बाद सबसे नीचे यहाँ पर क्लोज अकाउंट लिखा हुआ है, सिंपली इस पर क्लिक करेंगे। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा, जहां पर आपका क्लाइंट कोड रहेगा, प्लस आपका पैन नंबर भी यहां पर आ जाएगा। इसके बाद यहां पर एक और नीचे लिखा हुआ है may we know the reason, ठीक है, क्लोज द अकाउंट, यानी कि क्या कारण है जिसके वजह से आप अपने demat account को क्लोज करने जा रहे थे, यहाँ से ये सेलेक्ट करना होता है। लेकिन यहाँ पर जो है कि ये सेलेक्ट करने से पहले कुछ ज़रूरी चीज़ें आप लोग को जानना बहुत ही ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है नोट में after close, after clicking the process button, ठीक है, आफ्टर क्लिकिंग द जो है कि process button system will check the below, ठीक है, जो है कि यहाँ पर कुछ कंडीशंस आप लोग को दिए गए हैं, ये कंडीशंस आप लोग को फॉलो करना होगा। जैसे कि आपके जो है कि SBI securities demat account में जो है कि यहाँ पर लिखा हुआ नील, नील यहाँ पर लिखा हुआ नील जो है कि लेजर बैलेंस, यानी कि किसी भी तरह का कोई भी बैलेंस आपके जो है कि फंड के वैलेट में नहीं होना चाहिए, ठीक। इसके बाद नीचे लिखा हुआ है नील अवेलेबल ट्रेडिंग, ठीक है, लिमिट, यानी कि यहाँ पर कोई भी जो है कि नहीं होना चाहिए बैलेंस। लेकिन इससे पहले आप लोग यहाँ से जो है कि रीजन भी सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे लिखा हुआ why you are जो है कि क्यों क्यों आप क्लोज करना चाहते हैं, तो कस्टमर सर्विस की वजह से या फिर ट्रेडिंग पैटर्न की वजह, प्लेटफॉर्म की वजह से, या फिर ब्रोकरेज चेंज करना चाहते हैं, या फिर ऑफर्स आप लोग को नहीं मिल रहा है, तो इनमें से आप कोई भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद सिंपली प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, ठीक है। और बता दें कि आपके SBI securities में किसी भी तरह का कोई भी जो है कि बैलेंस वगैरह नहीं होना चाहिए, प्लस किसी भी का भी कंपनी का शेयर जो है कि होल्डिंग्स नहीं होनी चाहिए आपके पास। ये सब चीज़ों को आप लोग को ध्यान देना है, ठीक। इसके बाद सिंपली यहाँ पर रीजन सेलेक्ट करेंगे, प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक ओटीपी आएगा जो आपके SBI securities में जो है कि मोबाइल नंबर लिंक होगा, उस मोबाइल नंबर पर सिंपली उस ओटीपी को यहाँ पर फिलअप करके वेरीफाई पर क्लिक करेंगे। जैसे वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का डैशबोर्ड आएगा जिसमें यह लिखा रहता है account closure request has been received and the same will be processed within three working days. अब देखिए यहाँ पर दिक्कतें हमारे भाई लोग को ये हो रहा है, किसी का चार दिन हो गया, किसी का छः दिन हो गया, किसी का दस दिन हो गया, तो यहाँ पर ये प्रॉब्लम आ रहा है, ठीक है। तो आखिर ये कैसे इसे ठीक करें, और बेसिकली बता दें कि तीन दिनों के अंदर में नॉर्मली आपका जो demat account होता है वो क्लोज हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आपके जो है कि होल्डिंग्स में होल्डिंग्स पड़े हुए हैं किसी न किसी कंपनी का, अगर शेयर पड़ा हुआ है आपके demat account में, तो ऐसे केस में आप लोग का यहाँ पर लेट लगता है या फिर रिजेक्ट हो जाता है। तो सबसे पहले अगर आपने किसी कंपनी का शेयर बाई कर रखा है तो उसे आप लोग सेल कर दीजिए और सेल करने के बाद जो है कि क्लोजर का प्रोसेस रिक्वेस्ट डालिए और आपका जो demat account है क्लोज हो जाएगा, ठीक है। और इसीलिए कुछ मेरे भाई लोग का जो है कि टाइम लगता है, क्योंकि हो सकता है कि उनमें जो है कि अकाउंट बैलेंस माइनस में हो, फंडिंग बैलेंस या फिर लेजर बैलेंस कुछ बचा हुआ होगा, जिसकी वजह से उनका जो है कि यहाँ पर अकाउंट क्लोज नहीं होता है, रिजेक्ट हो जाता है। तो यही कारण है। और ऐसे ही आप लोग जो है कि अपने demat account को क्लोज कर सकते हैं। I hope video के माध्यम से हेल्प ज़रूर मिला होगा आप लोग को।